जी ओम नमस्ते प्रणाम में आपके आवास अनुपा रहा हूँ बोलिए किसकी प्रोब्लम रहती है सास की प्रोब्लम रहती है जैसे प्रोब्लम नमोब्लम जाता है सास की प्रोब्लम इस समय keen जैसे अबी सर्दिया स्टार्ट हो था या स्तूर्च प्रणाम है और छोटे बचों और भुजर्गों पर इसके ज्याधा असर होता है तो सास की प्रोब्लम के लिए एक तो श्वास का व्यायम करें, श्वास का व्यायम ही प्राणायम है, प्राणायम मीन स्वास, ब्रैथ, एक्सिसाइज जो ब्रैथ, इस इस गोल प्राणायम है, तो प्राणायम से आपका रैस्पिरेटी सिस्टम अच्छा होगा, तो बच्चे हो या बुजूर्ग हो सभी को एक तो प्रणायम करना चीज़ स्वास के लिए इस समय जैसे अभी सरदी स्टार्ट हो रही है तो जो हम देखते हैं कि प्रणायम तो करें आराम आराम से जितना कर पाएं सास के लिए सबसे अच्छी चीज़ है गिलोई घनवटी लक्षमी विलास तीन में से जो भी आपको अनुकूल पड़े गिलोई घनवटी तो सबको अनुकूल पड़ती है बहुत ज्यादा काफ कोल्ड है तो संजीवनी और लक्षमी विलास या गिलोई घनवटी एग गोली लक्षमी विलास एगोली संजीवनी एगोली तीन तीन गोली ले लिजिए जो काढ़ा पी सके हैं तो स्वासारी काढ़ा पी लिजिए रेडिमेट चाहिए तो स्वासारी प्रवाही लिख़े ले लिजिए और बहुत ज्य और हमने इससे लाखों करून लोगों को ठीक है, मैं कुस प्रिस्टेफशन बता रहा हूँ आपको, शासारी 20 ग्राम, तर्कुडा 20 ग्राम, सितोपलादी 20 ग्राम, प्रवाल पिस्टी 5-10 ग्राम, गोदंती 10 ग्राम, और बहुत ज़्यादा क्रोनी कहते हैं, तो सुन बसंत मालती थोड़ा महंगा होता है, ये भी 2-3 ग्राम ले सकते हैं, और शाहद में मिला करके सारी चीज़े, एक-एक ग्राम से लेकर के 2-2 ग्राम शाहद के साथ चटा दीजिए, कितना ही बहंकरा स्तमाव, डॉक्टर कहते हैं, कि दमा दम के साथ जाता है, मैं कहता हूँ, दमा एक दम जाता है, जो मैंने प्रियोक कर बताया, आप करके देख लीजिए, आपको निश्रीत रुप से लाम मिलेगा,